प्रदेश के कर्मचारियों से जुड़ी एक बड़ी खबर बता दें, दिल्ली मुंबई में काम करने वाले MP के कर्मचारियों को सौगात मिली है। दिल्ली मुंबई में पदस्थ कर्मचारियों के हाउस रेंट बढ़ाने की तैयारी है। छठवें वेतनमान के हिसाब से भत्ता दिया जाएगा। महानगरों में पदस्थ कर्मचारी अधिकारियों को इसका लाभ मिलेगा और राज्य सरकार ने आदेश भी जारी कर दिए हैं। तो कर्मचारी कृपया ध्यान दें, ये बड़ी खबर है इस वक्त की। कर्मचारियों के हाउस रेंट बढ़ाने की तैयारी, राज्य सरकार ने आदेश जारी कर दिया है। दिल्ली मुंबई में पदस्थ कर्मचारियों के हाउस रेंट बढ़ाने की तैयारी की जा रही है। छठवें वेतनमान के हिसाब से भत्ता दिया जाएगा। महानगरों में पदस्थ कर्मचारी अधिकारियों को इसका लाभ मिलेगा। तो कर्मचारियों के हाउस रेंट बढ़ाने की तैयारी और बड़ी खबर है, दिल्ली मुंबई में रहने वाले कर्मचारियों को इसका लाभ मिलेगा। सीधे रुख करते हैं एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। कैसे कर्मचारी इसका लाभ उठा सकते हैं ये जरा समझने की कोशिश करते हैं। मनोज जी जरा समझाइए, राज्य सरकार की ओर से आदेश जारी किए गए, दिल्ली मुंबई में कर्मचारियों के लिए एक सौगात, कैसे लाभ उठाया जा सकता है इसका? कर्मचारियों के हाउस रेंट बढ़ाने की तैयारी है।
देखिए, मध्यप्रदेश के कई कर्मचारी और अफसर दिल्ली मुंबई में तैनात है। अलग अलग आईएएस अफसर से लेके और बाकी कर्मचारियों तक जो अलग अलग विभाग के दफ्तर वहां पर बने उसमें वो तैनात हैं। लेकिन लंबे अरसे से ये मांग की जा रही थी कि उनके वेतन भत्ते में बढ़ा बढ़ाया जाए उसको, खासकर वो भाड़ा जो हाउस रेंट जिसे कहा जाता है उसमें बढ़ोतरी की जाए। 2012 में नौ माह पहले करीब इसकी चर्चा हुई थी, लेकिन इसको अमली जामा यानी इसका आदेश जारी नहीं हुआ। सरकार ने, डॉक्टर मोहन सरकार ने इसको बहुत गंभीरता से लिया और बाकी राज्यों की अपेक्षा काफ़ी कम वेतनमान है कर्मचारियों का। जैसे दूसरे राज्यों के कर्मचारी जब पदस्थ होते हैं, महाराष्ट्र का कर्मचारी यदि मुंबई में, दिल्ली में पदस्थ है तो उसका वेतनमान ठीक है, भाड़ा भत्ता ज़्यादा मिलता है उसका हाउस रेंट, लेकिन मध्यप्रदेश में ऐसा नहीं होता। अब छठवें छठे वेतनमान के हिसाब से तीस फीसदी वेतन भत्ता इनको दिया जाएगा। तो ये बड़ी खबर है, खासकर उन कर्मचारियों के लिए राहत की बात है कि अपने घरों से तो दूर रहते हैं, दिल्ली और मुंबई में पदस्थ है, लेकिन भाड़ा भी अपनी जेब से देना पड़ता था क्योंकि रेट बड़े ज़्यादा हुए हैं, महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ी है। तो मोहन सरकार ने इसको गंभीरता से लिया। कुछ दिन पहले संगठनों की मुलाकात हुई थी और इस बात को, इस मुद्दे को उठाया गया था, लेकिन इस पर काम नहीं हुआ था, चर्चाएं बहुत होती रही, पर इसका आदेश जारी हो गया। अब जल्दी इसका लाभ मिलेगा। तीस फीसदी के लगभग ये भाड़ा बढ़ने जा रहा है, खासकर उन कर्मचारियों का जो दिल्ली, मुंबई यानी महानगरों में पदस्थ।
निश्चित तौर पर तो मेट्रो सिटीज है और यहाँ पर आवास की समस्या बहुत गंभीर होती है। इस समस्या को हल करने की कोशिश अब मध्य प्रदेश सरकार की ओर से भी की गई है। फिलहाल शुक्रिया आपका मनोज जी तमाम जानकारी के लिए। आगे।